लोग सभा चुनाव के लिए भाजबा का चुनावी घोशनापत्र जारी किया गया। इसमें देश की आजादी के 75 साल पूरे होने पर फोकस करते हुए 55 संकलपों को रखा गया है। दवा किया गया कि इसे 6 करोड लोगों की मदद से तैयार किया गया। इसे संकलपित भारत, सशक्त भारत नाम दिया गया है। घोशनापत्र में भाजबा के वादे, भाजबा के प्रमुखमुद्धे युनिफॉर्म सिविल कोड लाएंगे। सिटिजनशिप अम्मेंडमेंट बिल दोनों सदनों से पास कराएंगे और उसे लागू करेंगे। लेकिन किसी राज्य क संस्कृती और भाषाई पहचान को बचाएंगे। राम मंदिर के संकल को भी हम दोहराते हैं। हमारा प्रयत्न होगा की राम मंदिर का जल्द से जल्द निर्मान हो जाए। कश्मीर से अनुच हिद्ध नयव हटाएंगे। गाउं किसान 25 लाख करोड रुपे ग्रामीन कास में हम खर्च करेंगे। किसानों की आये को हम 2022 तक दोगुना करेंगे। किसान क्रीडिट कार्ट पर मिलने वाले एक लाख के कर्ज को 5 साल तक ब्याज मुक्ती रखेंगे। आदिवासी स्वतंतरता सेनानियों के लिए हम संग्रहाले बनाएंगे। बुनियादी सुवि 2022 तक जितनी भी रेल पटरियां हैं, उन्हें ब्रोड गेज में परिवर्तेत करेंगे। सभी रेल लाइनों का पूरी तरहें विद्युतिकरन करने की कोशिश करेंगे। डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देंगे। सरकारी सिवाओं को डिजिटल बनाएंगे। शिक्षा हेल्थ केर सेंटर बनाए जाएंगे। गरीबों को दरवाजे पर ही चिकित्सा सुविधा मुहया कराने के लिए भी हम पूरी कोशिश करेंगे। कोशिश करेंगे की बचकर 1400 मरीजों पर एक डॉक्टर उपलब्ध हो। सुरक्षा आतंके प्रती जीरो टॉलरेंस पॉलिसी महिलाओं को 33% आरक्षन देने के लिए प्रतिबद्ध हैं। व्यापारी राष्ट्रिये व्यापार आयोग बनाएंगे जो व्यापारियों और बिजनेसमैन की चिंता करेंगे। दुकानदारों को 60 साल की उमर के बाद पेशन देंगे। इज औफ डूइंग बिजनेस में भारत की रेंक और बेहतर करेंगे। निर्यात दो गुना करेंगे। उद्ध्योंगों के लिए एकल खिड़की और अनुपालना विभाग बनाने पर काम करेंगे। मोधी ने कहा अब देश के सपनों को पूरा करेंगे। संकल पत्र की घोशना के दोरान मोधी ने कहा, 2014 से 2019 19 में हमारे कारियों में सामाने लोगों की जो जरूरते हैं उन्हें हमने एड रेस किया देश जिन सपनों के साथ चल पड़ा है जो 1950-60 के कालखंड में होना था वो मुझे 14-19 में करना पड़ा पहले हमने जरूरतों को पूरा करने के लिए योजनाय चलाई और अब देश के सपनों को पूरा करने के लिए काम करेंगे गरीबी से लड़ना है तो दिल्ली में एसी में बैठे लोग गरीबी को परास्त नहीं कर सकते मैं भी एसी में बैठता हूँ इसलिए ऐसा कोई दावा नहीं कर सकता गरीब ही गरीबी को खत्म कर सकता है शाह ने कहा मोधी सरकार देश की अर्थविवस्था ग्यारावे से छेवे नंबर पर लाई घुषना पत्र जारी होने से पहले अमित शाह ने कहा 2014 से 2019 की यात्रा का जब भी इतिहास लिखा जाएगा तब यह 5 साल स्वर्ण अक्षरों में अंकित करने पड़ेंगे इन 5 सालों में भाजबा ने एक निर्नायक सरकार देने का काम किया गया 50 करोड गरीबों को उठाने के लिए काम हुआ है मोदी जी की सरकार ने जरूर तमंदों तक गैस सिलेंडर, बिजली, घर, स्वास्तिर जैसे बुनियादी सुविधाएं पहुचाने का सफ़ल प्रयास किया देश की अर्थविवस्था के बारे में पूरी दुनिया को सोचना पड़े ऐसा काम मोदी सरकार ने किया है हमारी अर्थविवस्था 2014 में 11 नंबर पर थी आज 6 वे स्थान पर पहुच गए हम और तेजी से 5 वे स्थान की तरफ बढ़ रहे हैं मंच पर साथ नेटा, आडवानी जोशी नहीं संकल्प पत्र जारी करने के मके पर भाजपा के मंच पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी भाजपा अध्यक्ष अमित्षा के आलावा घोशना पत्र समेती के अध्यक्ष राजनात सिंग, अरुण जेटली, सुश्मा स्वराज, थावरचंद गहलोत और रामलाल मौजूद थे लालकृष्ण आडवानी और मुरली मनुहर जोशी मंच पर नहीं थे 2014 और इससे पहले लगभग हर मौकों पर इन दोनों नेताओं की मौजूदगी में ही भाजपा ने लोगसभा चुनाव के लिए घोशना पत्र जारी किया था